Kolhapuri egg curry, जिसके लिए पहले से छः अदद अंडे मैंने उबाल लिए हैं। मसाले भूनेंगे, पैन में शामिल करें एक चाय का चम्मच साबुत धनिया, एक चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा, एक चाय का चम्मच सौंफ, दस अदद साबुत काली मिर्च, दो दालचीनी के टुकड़े, आधा चाय का चम्मच मेथी दाना, एक खाने का चम्मच सफ़ेद तिल, आठ से दस अदद काजू, एक खाने का चम्मच चार मगज़, छः से आठ अदद साबुत लाल मिर्च शामिल करके पहले अच्छी तरह एक मिनट के लिए भून लें। जब अच्छी तरह एक मिनट के लिए भून लें तो फिर इसमें शामिल करें दो खाने के चम्मच पिसा खोपरा। मज़ीद एक मिनट के लिए भूनें। जब अच्छी तरह मसाले भुन जाएं तो फिर मसालों को पीस लें। कढ़ाई में शामिल करें दो खाने के चम्मच तेल। फिर इसमें शामिल कर दें एक कप बारीक कटी प्याज। प्याज को एक मिनट के लिए पकाएं। फिर शामिल कर दें एक चाय का चम्मच पिसा लहसुन। मज़ीद इतना पकाएं कि लहसुन भी पक जाए और प्याज नरम हो जाए। अब इनको पीस लेंगे। ब्लेंडर जग में शामिल करें चार अदद कटे टमाटर, साथ ही जो प्याज हमने पकाए थे वो भी शामिल करके इसमें शामिल करें चार से पाँच खाने के चम्मच हरा धनिया और फिर पीस लें। टमाटर अच्छी तरह पीस चुके हैं। कढ़ाई में शामिल करें चार से पाँच खाने के चम्मच तेल और टमाटर और प्याज का जो मिक्सचर बनाया है वो शामिल कर दें। एक मिनट के लिए अच्छी तरह पकाएं। फिर इसमें शामिल करें भुना हुआ पिसा मसाला जो हम पहले भून चुके हैं और पीस लिया है, शामिल कर दिया। साथ ही शामिल करें आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चाय का चम्मच नमक शामिल कर दें। मिक्स करके अच्छी तरह पकाएं। जब अच्छी तरह मसाला भुन जाए तो फिर एक कप पानी शामिल कर दें।
ढक दें। अंडे जो पहले से हमने उबाले थे अब फ्राई करेंगे। फ्राई पैन में एक खाने का चम्मच तेल शामिल कर दें, साथ ही अंडे शामिल करें, थोड़ा सा नमक शामिल कर दें, आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर शामिल करें, आधा चाय का चम्मच कुटी काली मिर्च शामिल करके हल्की आंच पर अच्छी तरह अंडों को फ्राई कर लें। जब अच्छी तरह अंडे फ्राई हो जाएं तो फिर ग्रेवी में शामिल करें, साथ ही मसाला और तेल भी शामिल कर दें। ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएं। Kolhapuri Egg Curry बिल्कुल तैयार है। आप लोग भी बनाएं, खूब इंजॉय करें।